सभी को नमस्कार। आज हम संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत पांचवा भाग लेकर के आए हैं। इससे पहले संस्कृत व्याकरण में समास के चार भाग आप पढ़ चुके हैं। यदि आप समास का पूरा टॉपिक सही तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो हमारे द्वारा डाले गए सभी वीडियोज़ को क्रमानुसार देखते रहें। पहले भाग में समास की सामान्य जानकारियाँ प्रस्तुत की गई हैं। दूसरे और तीसरे भाग में अव्ययीभाव समास से संबंधित नियमों को बताया गया है। चौथे भाग में तत्पुरुष समास और तत्पुरुष समास के अंतर्गत व्यधिकरण तत्पुरुष समास को हमने लिया है। व्यधिकरण तत्पुरुष समास के अंतर्गत भी हमने द्वितीय तत्पुरुष या कर्म तत्पुरुष समास कहाँ होता है उसको चौथे भाग में पढ़ा था। अब हम इसका पांचवा भाग लेकर के आए हैं। इस भाग में हम पढ़ेंगे तृतीया या करण तत्पुरुष समास कहाँ होता है, तृतीया या करण तत्पुरुष समास से संबंधित क्या-क्या नियम लागू होते हैं, इनके बारे में हम इस वीडियो के अंतर्गत पढ़ेंगे। सबसे पहला सूत्र इस समास के अंतर्गत हम ले रहे हैं, पूर्व सदृश समूनार्थ कलह निपुण मिश्र सलक्षण ही। पूर्व सदृश समूनार्थ कलह निपुण मिश्र सलक्षण ही। यह सूत्र हमें क्या सिखाता है कि यदि हमारे पास ऐसा कोई सामासिक पद आ जाता है जिसमें द्वितीय पद के रूप में हमें पूर्व, सदृश, सम, ऊन अथवा ऊन का समानार्थी कोई शब्द जैसे विकल्प शब्द हो सकता है, कलह, निपुण, मिश्र और सलक्षण, इन शब्दों में से कोई सा शब्द लिखा हुआ मिलता है। दूसरे पद के रूप में पूर्व, सदृश, सम, ऊन या ऊन का समानार्थी विकल्प शब्द भी हो सकता है अथवा कलह, निपुण, मिश्र, सलक्षण, इन शब्दों में से यदि कोई सा शब्द लिखा हुआ मिल जाए और वहां समास का नाम पूछे तो वो समास कौन सा समास माना जाएगा, उसे हम तृतीया तत्पुरुष या करण तत्पुरुष समास मानेंगे। जैसे कुछ उदाहरण हम इसके अंतर्गत लेते हैं। पहला उदाहरण आ रहा है मास पूर्व है। यहाँ दूसरे पद के रूप में पूर्व है शब्द लिखा हुआ है तो ये समास तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा और उसके अनुसार विग्रह करेंगे तो मासेन पूर्व है इसका विग्रह होगा और तृतीया तत्पुरुष माना जाएगा। ऐसे ही है पितृ सदृश है पद में समास विग्रह करो और समास का नाम बताओ।
यहाँ दूसरे पद के रूप में सदृश है पद लिखा हुआ है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा और उसके अनुसार पितृ शब्द को तृतीया विभक्ति में लिखेंगे तो इसका विग्रह हो जाएगा पित्रा सदृश है। इसी प्रकार से मातृ समय पद में समास विग्रह करो, समास का नाम बताओ, तो समह पद होने के कारण तृतीया तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह हो जाएगा मात्रा समह। मातृ का तृतीया में मात्रा रूप बनता है, पितृ का पित्रा बनता है, तो ये पित्रा सदृश है, मात्रा समय है, तृतीया तत्पुरुष समास के अंतर्गत आ जाते हैं। ऐसे ही मासोणम, इसमें दूसरे पद के रूप में देखें तो ऊणम, जो ऊनम संधि के कारण अणय हो गया है, बाकी ऊनम शब्द लिखा हुआ है, इसलिए हम तृतीया तत्पुरुष मानते हैं और उसके अनुसार मास को तृतीया में लिखेंगे तो मासेण ऊनम इसका विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। यहाँ मास का अर्थ होता है उड़द, उड़द की कमी जो है, उड़द का अभाव कमी है, वो मासोणम कहलाता है। इसी के जैसा शब्द है मास विकलम। मास विकलम में भी दूसरा पद विकल जो ऊन का समानार्थी कमी के अर्थ में आता है, इसलिए यहाँ तृतीया तत्पुरुष माना जाएगा और उसके अनुसार विग्रह करेंगे तो मासेण विकलम इसका विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। अगला शब्द है वाक कलह। वाक कलह का विग्रह करें और समास का नाम बताएं, तो इसमें दूसरा पद आया है कलह। कलह शब्द होने के कारण तृतीया तत्पुरुष समास मानेंगे और वाक शब्द का तृतीया एक वचन का रूप होता है वाचा, तो इसका विग्रह हो गया वाचा कलह। वाणी के द्वारा झगड़ा है, वाणी के द्वारा किया गया झगड़ा वाक कलह कहलाता है, तृतीया तत्पुरुष समास हो जाता है। फिर शब्द है आचार निपुण है। आचार निपुण है का विग्रह करो, समास का नाम बताओ, तो इसका विग्रह होगा आचारेण निपुण है। दूसरे पद के रूप में निपुण शब्द आ गया है, इसलिए यहाँ आचारेण निपुण है विग्रह किया गया है और तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ माना गया है। फिर शब्द है गुडेन मिश्र है। दूसरा पद मिश्र लिखा हुआ है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष समास मानेंगे और विग्रह कर देंगे गुडेन मिश्र है, ये विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। फिर शब्द है अपने पास में आचार सलक्षण है, इसमें सलक्षण है ये दूसरा पद लिखा हुआ है, इसलिए इसका विग्रह होगा आचारेण सलक्षण है, विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। ऐसे ही कूट कूटन सलक्षण है, कूटन संलक्षण में भी दूसरा पद संलक्षण है, तो इसका विग्रह करेंगे कूटनेन संलक्षण है। कूटने से साफ जो है वो कूटन संलक्षण होगा, आचार से साफ है वो आचार संलक्षण होगा, आचरण से साफ होना, कूटन से साफ होना, कूटलेन कूटन संलक्षण है, आचार संलक्षण है जैसे पद बन जाते हैं।
ऐसे ही पद है पादोनम पद का विग्रह करो और समास का नाम बताओ। इसमें भी दूसरा पद ऊनम लिखा हुआ, पाद प्लस ऊनम से ऊनम बना है, पादोनम बना है, तो यहाँ ऊनम पद होने के कारण तृतीया तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह हो जाएगा पादेन ऊनम। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यदि किसी पद में द्वितीय पद के रूप में हमें कौन-कौन से शब्द मिलने चाहिए, कहीं पर पूर्व हो सकता है, सदृश, सम, ऊनम, विकलम, कलह, ऐसे शब्द अपने पास में आते हैं। इसके अलावा कहीं निपुण, मिश्र, सलक्षण जैसे शब्द हो जाते हैं तो वहाँ तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। इसी से जुड़ा हुआ अगला नियम एक वार्तिक के रूप में आ रहा है। वार्तिक है अवरस्योपसंख्यानम। जैसे ऊपर वाले सूत्र में हमने पढ़ा था कि पूर्व सदृश जैसे शब्द द्वितीय पद में होने पर तृतीय तत्पुरुष समास होता है, वैसे ही यह वार्तिक भी कहता है कि यदि किसी सामासिक पद में द्वितीय पद के रूप में दूसरा पद है उसके रूप में हमें अवर शब्द लिखा हुआ मिल जाए, दूसरे पद के रूप में अवर शब्द लिखा हुआ मिल जाए तो वहां पर भी तृतीया तत्पुरुष समास करण तत्पुरुष समास माना जाएगा। जैसे एक पद दे दिया जाता है कि बताओ मासावरह पद में कौन सा समास होगा, तो इसमें अवर द्वितीय पद में लिखा हुआ है, इसलिए हम इसका विग्रह करेंगे मासेन अवरह, ये विग्रह होगा और तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ माना जाएगा। देखिए ऊपर एक पद आया था मासोणम और यहाँ आ गया मासावरह, दोनों में मास शब्द अलग अलग तरीके से लिखा हुआ है। मास का सही अर्थ क्या है? मास में अगर मूर्धन्य स है तो अर्थ होता है उड़द, मास में अगर दंते स है तो अर्थ होता है महीना, जो एक महीना दो महीना महीना है वो अर्थ होगा। और मांस इसको बोल देते हैं तब उसका अर्थ गोश्त, हड्डियों के बीच में चर्म के बीच में जो रक्त द्रव्य है उसको गोश्त को मांस कहा जाता है। इस तरीके से तीनों में अलग अलग अर्थ है। मांस मूर्धन्य स होने पर उड़द, मांस दंते स होने पर महीना और मांस होने पर गोश्त अर्थ में उसे ग्रहण किया जाता है। तो अवर शब्द का प्रयोग दूसरे पद के रूप में आ जाए तो वहां पर भी हमें तृतीया तत्पुरुष समास मानना है। अगला सूत्र अपने पास में आता है कर्तृकरणे कृता बहुलम। कर्तृकरणे कृता बहुलम, ये सूत्र क्या कहता है कि यदि ऐसा कोई सामासिक पद अपने पास में लिखा हुआ हो जिसमें पहला पद हमें देखेंगे, पहला पद तो कर्ता कारक के रूप में या फिर करण कारक के रूप में लिखा हुआ हो, कर्ता भी अनुक्त कर्ता होना चाहिए। अनुक्त कर्ता यानी कर्मवाच्य या भाववाच्य में जो कर्ता तृतीय विभक्ति के रूप में प्रयुक्त हो सकता है उस प्रकार का अनुक्त कर्ता हो या करण कारक वाचक शब्द हो।
और दूसरी शर्त है दूसरा पद कृता से, यहाँ वैसे संस्कृत प्रत्यय हो सकते हैं लेकिन मुख्यतः हम तय प्रत्यय से बने हुए पदों को लेंगे कि पहला पद अनुक्त कर्तावाचक या करण कारक वाचक शब्द होना चाहिए और दूसरा पद तय प्रत्यय से बना हुआ होना चाहिए, तो वहां पर भी तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। व्याख्या में लिखा हुआ है कि यदि किसी सामासिक पद में प्रथम पद तो कर्ता, कर्ता कौन सा, अनुक्त कर्ता, या फिर करण कारक वाचक शब्द हो और उसके साथ में जो द्वितीय पद है वो तय प्रत्यय से बना हुआ हो, तो वहां पर हम कौन सा समास मानेंगे, वहां पर भी हम तृतीया तत्पुरुष समास या करण तत्पुरुष समास मान लेते हैं। जैसे कुछ उदाहरण हम इसके लेकर के आए हैं, उन उदाहरणों से इस नियम को समझते हैं। पहला है हरि त्रातः। यहाँ पर पहला पद है हरि, त्रातः का अर्थ होता है रक्षा किया हुआ, तो हरि के द्वारा रक्षित रक्षा किया हुआ है, तो यहाँ हरि करता है, अनुक्त करता है, कर्मवाच्य का कर्ता हो सकता है, इसलिए यहाँ हरि शब्द को तो तृतीया में लिख देंगे हरिणा। और त्रातः को देखें तो त्रा धातु में तय प्रत्यय जुड़ने से त्रातः बनता है, तो इसमें तृतीया के अनुसार ही हमें विग्रह करना पड़ा, हरिणा त्रातः ये विग्रह होगा और तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। यहाँ आगे हमने लिख दिया है हरि यहाँ अनुक्त करता है, त्रातः त्रा धातु में तय प्रत्यय के योग से बना है, इसलिए इसमें तृतीया तत्पुरुष समास माना गया है। फिर अगला शब्द है नख भिन्न है पद में समास विग्रह करो, समास का नाम बताओ। तो नाखूनों से छेदा हुआ काटा हुआ नख भिन्न कहलाता है। यहाँ जो नख शब्द है वो करण कारक के रूप में आया है और दूसरा जो भिन्न है पद है वो भिद धातु में तय प्रत्यय जुड़ने से बना है। तो पहला पद करण कारक के रूप में आ गया, दूसरा पद तय प्रत्यय से बना हुआ आ गया, इसलिए यहाँ तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा और उसके अनुसार विग्रह कर देंगे नखई भिन्न है, नाखूनों से छेदा हुआ काटा हुआ नख भिन्न कहलाता है। ऐसे ही अगला पद है सर्पदष्ट है। सर्प दष्ट है का विग्रह करो और समास का नाम बताओ। सर्प दष्ट का अर्थ होता है सर्प के द्वारा दशा हुआ, ये चीज इसमें आ जाती है। तो यहाँ पर सर्प कर्ता कारक के रूप में आ रहा है और दष्ट है जो बना है वो दंश धातु में तय प्रत्यय जुड़ने से बना है, तो दो अपनी शर्त पूरी होगी। पहला पद कर्ता अनुक्त कर्ता के रूप में है, दूसरा पद तय प्रत्यय से बना हुआ है, तो तृतीया तत्पुरुष मान लेते हैं और उसके अनुसार सर्प को तृतीया में लिखते हुए इसका विग्रह हो जाएगा सर्पेण दष्ट है। अगला शब्द है परशु छिन्न है पद का विग्रह करो, समास का नाम बताओ। परशु, परशुराम जी का जो फरसा है, फरसे से काटा हुआ परशु छिन्न है कहलाता है। तो यहाँ परशु करण कारक के रूप में आ गया और छिन्न है छिद धातु में तय प्रत्यय से जुड़ा हुआ है, तो दोनों शर्त पूरी हो गई। पहला पद करण कारक के रूप में, दूसरा पद तय प्रत्यय से बना हुआ है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह कर देंगे परशु ना छिन्न है, ये विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। फिर है बाल भुक्त है, बालक के द्वारा खाया हुआ। यहाँ पर भी बाल शब्द है वो अनुक्त कर्ता के रूप में है, भुक्त है वो भुज धातु में तय प्रत्यय जुड़ने से बना है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह कर देंगे बालेन भुक्त है, ये विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। फिर अगला शब्द आ रहा है खड़गाहत है, खड़ग तलवार के द्वारा आहत, घायल जो है खड़गाहत कहलाता है। यहाँ खड्ग करण कारक है और आहत जो है वो आंग उपसर्ग घन धातु तय प्रत्यय के योग से बना हुआ है, इसलिए करण तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह हो जाएगा खड्गेन आहत है इति खड्गाहत है, तृतीया तत्पुरुष समास हुआ। फिर है दंड भग्न है, लकड़ी के द्वारा तोड़ा गया। तो यहाँ पर देखें तो दंड करण कारक के रूप में है और भग्न जो शब्द है वो भंज धातु में तय प्रत्यय जुड़ने से बना है। इस आधार पर दोनों शर्त पूरी है तो करण तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह कर देंगे दंडेन भग्न है इति दंड भग्न है, तृतीया तत्पुरुष समास हो गया है। फिर शब्द है गुरु पालित है, गुरु के द्वारा पाला हुआ, तो यहाँ गुरु करता है, अनुक्त करता है, पालित है तय प्रत्यय से बना हुआ पद है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष मानेंगे और विग्रह हो जाएगा गुरुणा पालित है। फिर शब्द है विद्याहीन है, विद्या से हीन है, तो यहाँ विद्या एक तरह से करण के रूप में आ गया है। हीन शब्द हा धातु में तय प्रत्यय के रूप में बना है, इसलिए विद्याहीन है, इसका विग्रह कर देंगे और तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ मान लिया जाएगा। शब्द है छात्र पठित है, छात्र के द्वारा पढ़ा हुआ, यहाँ छात्र अनुक्त करता है, पठित है, पठ धातु में तय प्रत्यय के योग से बना है, इसलिए तृतीया तत्पुरुष समास मानेंगे और उसके अनुसार विग्रह कर देंगे छात्रेण पठित है। तो ये नियम आ गया कि पहला पद अनुक्त कर्ता या करण कारक वाचक शब्द होना चाहिए, दूसरे पद में उसके साथ तय प्रत्यय से जुड़ा हुआ पद हो तो वहां करण तत्पुरुष समास माना जाएगा।
फिर अगला सूत्र आता है, सूत्र है तृतीया तत्कृतार्थे न गुणवचने न, तृतीया तत्कृतार्थे न गुणवचने न। ये सूत्र क्या कहता है कि यदि कोई ऐसा सामासिक पद अपने पास में आ जाता है जिसमें पहला पद तो करण कारक को प्रकट करने वाला होना चाहिए, करण कारक वाचक शब्द हो, और उसके साथ में जो दूसरा पद लिखा हुआ है वो उसी करण के द्वारा किया जाने योग्य कोई कार्य हो, जो करण कारक है उससे जो कार्य हो सकता है उस प्रकार का शब्द अपने पास मिल जाए तो वहां पर भी तृतीया तत्पुरुष या करण तत्पुरुष समास माना जाएगा। पहला पद करण कारक वाचक होना चाहिए, दूसरा पद उसी से करने योग्य कार्य होना चाहिए, तो वहां तृतीया तत्पुरुष समास मान लिया जाता है। जैसे संकुला खंड है, एक पद है संकुला खंड है, संकुला के द्वारा काटा हुआ, जो सुपारी तोड़ने का सरोता आता है वो संकुल है, उसमें संकुल करण के रूप में आ गया और उसी से टुकड़ा किया गया है, उसका कार्य है, तो संकुलया खंड है, इसका विग्रह होगा और तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। तो संकुला खंड है का विग्रह करेंगे तो संकुलिया खंड है, समास का नाम पूछे तो तृतीया तत्पुरुष समास होगा। ऐसे ही दंड घट्ट है, दंड लकड़ी के द्वारा बनाया गया घड़ा, दंड एक तरह से करण साधन है और घट उसी का कार्य है, तो विग्रह कर देंगे दंडेन घट है, विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ माना जाएगा। ऐसा ही अगला शब्द है दंड खंड है, दंड यानी लकड़ी के द्वारा खंड किया हुआ, काटा हुआ, तो इसमें भी लकड़ी करण होने के कारण दंडेन खंड है, इस प्रकार का विग्रह करेंगे और तृतीया तत्पुरुष समास मान लेंगे। फिर शब्द आ रहा है क्षार शुक्ल है, क्षार के द्वारा शुक्ल सफेद किया गया है, क्षार यहाँ करण कारक के रूप में है और शुक्ल करना उसका कार्य हो गया है, तो क्षारेण शुक्ल है, विग्रह होगा, तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ माना जाएगा। फिर पद है अपने पास में सलाका काण है, किसी सलाका से काना हुआ, तो यहाँ सलाका करण के रूप में है, काना होना उसका एक तरह से कार्य हो गया है, तो यहाँ विग्रह करेंगे सलाकया काण है, ये विग्रह होगा और तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। तो तृतीया तत्कृतार्थे ने गुणवचने ने, यह सूत्र इसका पहला नियम अपने पास में बन रहा है। पहला पद करणवाचक हो और दूसरा पद है उससे करने योग्य कार्य हो, तो वहां तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। इसी सूत्र के अंतर्गत एक जगह अर्थेन पद और लिखा हुआ है। इस अर्थेन से क्या नियम बनता है, क्या तात्पर्य बनता है, उसका नियम भी आगे आ रहा है।
कि यदि कोई सामासिक पद है उसमें हमें द्वितीय पद के रूप में अर्थ शब्द लिखा हुआ मिल जाए, दूसरे पद में अर्थ होना चाहिए और उसके साथ का जो प्रथम पद है वो कोई ना कोई पदार्थवाचक शब्द हो या कोई क्रियावाचक शब्द भी हो सकता है। पहला दूसरा पद है वो तो अर्थ शब्द के रूप में होना चाहिए, पहला पद उसके साथ किसी पदार्थ को प्रकट करने वाला या किसी क्रिया को प्रकट करने वाला शब्द हो और वहां समास का नाम पूछे तो वो भी तृतीया तत्पुरुष समास, करण तत्पुरुष समास माना जाएगा। जैसे कुछ उदाहरण ले रहे हैं, पद है पुण्यार्थ है, धान्यार्थ है, पठनार्थ है, भ्रमणार्थ है। इन सभी में आप देख रहे हैं दूसरे पद के रूप में अर्थ है शब्द लिखा हुआ है, अर्थ है की प्राप्ति हो रही है और इससे पहले पुण्य, धान्य, पठन, भ्रमण कोई द्रव्य या क्रियावाचक शब्द हैं तो इनमें तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा और उसके अनुसार हम विग्रह करेंगे तो पुण्यार्थ का विग्रह होगा पुण्येन अर्थ है तृतीया तत्पुरुष समास, धान्यार्थ का विग्रह होगा धान्येन अर्थ है, पठनार्थ है का विग्रह करो तो पठनेन अर्थ है और भ्रमणार्थ है का विग्रह करो तो भ्रमणेन अर्थ है, ये विग्रह होंगे और तृतीया तत्पुरुष समास यहाँ माना जाएगा। फिर अगले नियम पर बढ़ते हैं। अगला एक नियम आता है अन्नेन व्यंजनम। अन्नेन व्यंजनम, यह सूत्र क्या कहता है कि अन्न को स्वाद बनाने के लिए उपयोगी व्यंजनवाची तृतीयांत सुबंत शब्दों का अन्नवाची सुबंत शब्दों के साथ मेल होने पर भी तृतीया तत्पुरुष समास करण तत्पुरुष समास माना जाता है। व्यंजन के दो अर्थ लिए जा सकते हैं, स्वर रहित वर्ण भी व्यंजन कहलाता है और पकवानों को भी हम व्यंजन कहते हैं। तो यहाँ जो व्यंजन आया है वो पकवान के अर्थ में है कि कोई अन्न पदार्थ वाचक पकवान होता है और उससे साथ में कोई अन्नवाचक शब्द ही मिला हुआ रहता है तो वहाँ भी हमें करण तत्पुरुष समास मानना है। जैसे इसका उदाहरण हम लेते हैं दध्योदन है, दधी दधी यानी दही, दही मिला हुआ ओदन यानी भात, दही में मिला हुआ भात है वो दध्योदन कहलाता है। ये अन्नवाचक शब्द स्वादिष्ट के रूप में, स्वाद बढ़ाने के रूप में आया है, इसलिए यहाँ तृतीया तत्पुरुष समास माना जाएगा। और तृतीया के अनुसार दधि शब्द का रूप हो जाएगा दधना, तो इसका विग्रह कर देंगे दधना ओदन है इति दध्योदन है और तृतीया तत्पुरुष समास मान लिया जाएगा। तो इस प्रकार से तृतीया तत्पुरुष समास अपने पास में आता है। इन नियमों के द्वारा हम तृतीया तत्पुरुष समास कर सकते हैं। इसके अगले वीडियो में हम चतुर्थी, पंचमी और षष्ठी तत्पुरुष कहाँ कहाँ होते हैं, इन तीनों के नियम एक साथ पढ़ेंगे। धन्यवाद।